मैं बनाने जा रही हूँ टमाटर के पकौड़े और ये खाने में दोस्तों बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो अगर बारिश हो रही है, घर में अगर टमाटर छोटे साइज का पड़ा है तो आप इसे इस तरह से पकौड़े बना सकते हैं और ये पकौड़ा खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसे अपने मनपसंद चटनी किसी के साथ सर्व कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने लिया है छोटे साइज का पाँच टमाटर। अभी इस तरह का टमाटर है जो मार्केट में आपको मिल जाएगा। तो इसका जो अंदर का बीज है मैं अच्छे से निकाल लेती हूँ। ये देखिए, इसी तरह से सारे टमाटर के अंदर का बीज है जो मैं निकाल लेती हूँ। का अंदर का जो गुद्दा है दोस्तों, आप चाहे तो कोई भी सब्जी हो, ग्रेवी हो, पीस कर आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर इसी तरह से सारे मैंने गुद्दा निकाल लिया है। यहाँ पर बॉयल किया हुआ आलू लिया है, इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन, हरा मिर्च, प्याज, बारीक कटा हुआ धनिया, स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर और इसमें मैंने चिली फ्लेक्स डाला है। और सभी चीज़ों को अच्छे से मैं मिला देती हूँ। ऐसे मिलाकर इस तरह से छोटे छोटे गोले तैयार कर लीजिए और इसे टमाटर के अंदर इस तरह से भर लीजिए दाबते हुए, ताकि ये बाहर ना निकले। ये देखिए, सारा मैंने इसी तरह से भर लिया है। और इसका गुद्दा है जो आप किसी भी सब्जी या ग्रेवी में आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक कप बेसन लिया है, इसमें थोड़ा सा हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा अजवाइन डाला है, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस तरह से इसे गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर टमाटर को मैंने डाल दिया और इस तरह से बेसन में अच्छे से कोट कर लिया है। तेल अच्छा गर्म हो गया था तो एक एक करके तेल के अंदर इस तरह से टमाटर को डाल देंगे और इस तरह से चम्मच से आप तेल को टमाटर के ऊपर से डालते जाए ताकि एक बराबर चारों तरफ से फ्राई हो जाए। तो यहाँ पर अच्छे से टमाटर है जो फ्राई हो गया है। तो इसे तलते वक्त फ्रेंड्स आप गैस को मीडियम में रखिएगा, ज़्यादा तेज़ नहीं रखिएगा, नहीं तो अंदर तक टमाटर जो नहीं पकेगा। तो यहाँ पर टमाटर को मैंने फ्राई कर लिया है। इसका पकौड़ा जो बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। अब बचा हुआ जो है उसे इसी तरह से मैं फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने टमाटर सॉस के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो धनिया की चटनी हो या कोई भी चटनी के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है दोस्तों, यकीन मानिए। और इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से घर पर ज़रूर से आप ट्राई करके देखिए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे आगे बढ़ने में आप लोग सपोर्ट ज़रूर करें।